नेक्स्ट जो कंट्रोलर में हमारी टॉपिक है power supply की, वो है अनइंटरप्टेड power supply, जिसको हम लोग बोलते हैं U.P.S. U.P.S एक ऐसी युक्ति है जो कनेक्टेड उपकरणों को निरंतर, तो कनेक्टेड उपकरणों में जो हमारे कनेक्ट होते हैं जैसे कंप्यूटर हो गया, आईसीयू में भी यूज होता है इसका, तो उनको निरंतर वैद्युत सप्लाई देती रहती है। कब? जब मेन power supply हमारी क्या हो जाती है, बंद हो जाती है, या दूसरे सोर्स से power supply को क्या करती रहती है, प्रोवाइड करती रहती है। इसका उपकरणों के लिए प्रोटेक्शन टाइम लगभग 20 से 30 मिनट का होता है, लेकिन यह विश्वसनीय नहीं होता है क्योंकि यह बिना किसी वार्निंग के कभी भी power supply को बंद कर सकता है या हमारी power supply क्या हो जाती है, फेल हो सकती है। तो जैसे एक बेसिक सर्किट हमारी है U.P.S की, तो इसमें यहाँ से हमारा क्या है, मेन सप्लाई, ठीक है, जहाँ से 220 पावर <clears throat> input supply apply की जाती है। तो उस समय जब मेन power supply apply की जाती है उस कंडीशन पे ये जो हमारा स्विच है ये क्या होता है, ऑन कंडीशन होता है, तथा क्रिटिकल लोड पर हमारा प्रोसेस क्या होता है, होता रहता है। तो अगर जैसे मेन सप्लाई हमारी क्या हो, अचानक से जैसे बिजली अगर कट जाती है और हमने किसी प्लग में मेन सप्लाई में लगा रखा है इसको प्लग के थ्रू, तो अब होगा क्या, जैसे ये power supply कटेगी ये हमारा क्या होगा, ऑफ कंडीशन में चला जाएगा, मतलब ये स्विच हमारा ऑफ हो जाएगा। फिर क्या होता है कि जो रिएक्टिव फायर हमने यूज किया रखा है, ठीक है, तो मेन सप्लाई से ये कनेक्टेड भी है, तो रिएक्टिव फायर के थ्रू हमारी बैटरी क्या होती है, चार्ज होती है, ठीक है, और इसमें हमारा एक इन्वर्टर यूज हुआ होता है। तो बैटरी से ये सोर्स को लेता है और ये इन्वर्टर डीसी से एसी सप्लाई आउटपुट पे प्रोवाइड कराता है। तो उस कंडीशन पे जो हमारा स्विच ये होगा, ये वाला स्विच क्या होगा, ऑन होगा, वो ये स्विच हमारा ऑफ हो गया। तो अब ये क्रिटिकल लोड को क्या करेगा, मतलब power supply apply करेगा या देता रहेगा, जिससे हमारे इस क्रिटिकल लोड पर अगर कोई वर्क हो रहा है तो वो बाधित न हो। अब नेक्स्ट आते हैं हम लोग टाइप ऑफ U.P.S. तो हमारा U.P.S होता है ऑफलाइन U.P.S होता है, ऑनलाइन U.P.S होता है, लाइन इंटरकनेक्टिव U.P.S होता है, स्टैटिक U.P.S होता है, नो ब्रेक U.P.S होता है। ये हमारा एक बेसिक ब्लॉक है ऑफलाइन U.P.S का। अब ऑफलाइन U.P.S <clears throat> जो हमारा होता है, इसमें होता क्या है कि जब मेन power supply हमारी क्या होती है, जैसे ये मेन power supply है, तो जब मेन power supply हमारी क्या होती है इससे, तो यहाँ से हमारा क्या होता है कि मतलब नॉर्मल एसी क्या होती है, मतलब प्रोवाइड होती रहती है आपके क्रिटिकल लोड को। तो इस कंडीशन पे S1 जब हमारा क्या होता है, कनेक्टेड होता है तथा ठीक, और ये प्रोसेस हमारे चलते रहते। अब जैसे ही मेन सप्लाई में हमारा क्या होता है, इंटरप्ट फॉलो करता है, मतलब इंटरप्ट मतलब व्यवधान उत्पन्न होता है, वैसे ही हमारा S2 switch जो होता है वो क्या होता है, क्लोज हो जाता है तथा जो हमारा S1 है वो वैकल्पिक पावर सप्लाई से क्या हो जाता है, कनेक्ट हो जाता है। तो वैकल्पिक पावर सप्लाई से कनेक्ट होने मतलब ये स्विच हमारा यहाँ कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद तो ये यूपीएस के थ्रू क्या होगा, इसको पावर सप्लाई मिलने लगती है। तो ये लगभग इसको जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है वो हमारा जो है कि 20 से 30 मिनट तक का प्रोटेक्शन ये प्रोवाइड कराता है। इस प्रकार यूपीएस में जो हमारी एक बैटरी होती है, ये क्या होती है, मतलब बैटरी चार्ज होती है तथा इसी से ये इसी के थ्रू पावर सप्लाई हमारी क्या होती है, क्रिटिकल लोड को प्रोवाइड होती है। तो हालांकि जो ये हमारा प्रोसेस है ये कुछ क्षणिक के लिए होता है, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं कि ये हमारा विश्वसनीय नहीं होता है, मतलब विदाउट वायरिंग के कभी भी क्या हो सकता है, हमारा फेल हो जाता है। नेक्स्ट हमारा आता है ऑनलाइन यूपीएस। तो ऑनलाइन यूपीएस जो होता है, जैसे यहाँ मेन पावर सप्लाई से कनेक्टेड होता है, फिर हमारा बैटरी चार्जर होता है, फिर हमारी बैटरी होती है, फिर हमारा क्या होता है, इन्वर्टर होता है, फिर हमारा क्रिटिकल लोड होता है। तो ऑनलाइन यूपीएस में जो प्रोसेस होता है, मतलब मेन पावर सप्लाई का, मतलब एक तरह से इसमें जो नार ऑपरेशन जो होता है हमारा वो अंडर नॉर्मल ऑपरेशन होता है तथा अगर इसमें <clears throat> जो प्रोसेस चलता है तो बैटरी बैटरी के थ्रू उसमें बैटरी हमारी क्या होती है, चार्ज होती है। अब जैसे ही मेन सप्लाई यहाँ से क्लिप करती है, कटती है, वैसे ही फिर हमारा क्या कहता है, ये इन्वर्टर डीसी से एसी को क्या करता है, बैटरी से एनर्जी लेकर डीसी से एसी कन्वर्ट करके क्रिटिकल लोड को क्या करेगा, प्रोवाइड कराएगा। तो ये जो हमारा प्रोसेस होता है ये ऑनलाइन यूपीएस प्रोसेस होता है। स्टैटिक यूपीएस में जो पहला हमारा टाइप्स है वो है short break UPS. Short break UPS का उपयोग हम उन स्थिति में करते हैं जहां पे पावर सप्लाई में क्या होता है, हमारा सूक्ष्म इंटरप्शन होता है, मतलब जो चार से पाँच मिली सेकंड को सहन किया जा सकता है। तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, मतलब क्या करते हैं कि इसका एक बेसिक ब्लॉक है जिसमें हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक रेक्टिफायर जो एसी से डीसी करता है। फिर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक बैटरीज लगाएंगे, ठीक है, जो फिर हमारा क्या होगा, इन्वर्टर होगा, फिर हमारा क्या होगा, फ़िल्टर होगा, फिर क्या होता है हमारा, स्विच लगाते हैं हम लोग, हमारा स्विच है। फिर इसको हम लोग क्या करते हैं, एक क्रिटिकल लोड से क्या करेंगे, इसको जोड़ देंगे और इस रेक्टिफायर पे हम लोग क्या करते हैं, मेन power supply से जोड़ते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा जो होगा, एक स्विच और हम लोग यूज करेंगे, ठीक है, इसको भी हम लोग क्या करेंगे, इससे जोड़ देते हैं, ठीक है। तो ये जो हमारे स्विच हैं, तो एक कंडीशन पे क्या होगा हमारा, जब मेन power supply से इसको, मतलब मेन power supply जो हमारी ऑन होगी, तो उस कंडीशन पे सप्लाई हमारी इस, इस पाथ से होती जाएगी और उस कंडीशन पे ये क्या होगा हमारा, नॉर्मली ऑन कंडीशन होगा और लोड, क्रिटिकल लोड पर हमारा प्रोसेस चलता है। लेकिन जैसे ही power supply हमारी क्या होती है, ब्रेक होती है, तो उस समय जो हमारा मेन power supply से रेक्टिफायर कनेक्टेड है वो क्या करता है, मतलब एसी पावर को डीसी पावर में कन्वर्ट करता है तथा फिर उसके आउटपुट को हम लोग बैटरी में देते हैं। बैटरी हमारी क्या होती है, चार्ज होती है। जब अच्छा बैटरी जो चार्ज होगी वो मेन सप्लाई के थ्रू ही चार्ज होती है। अब क्या होता है, अब, अब इसके बाद तो बैटरी से हमारा इन्वर्टर क्या करता है, यहाँ से मतलब डीसी लेगा और डीसी टू इसको क्या करेगा, एसी करेगा। फिर हमने फिल्टर से कनेक्ट कर रखा है, तो फिल्टर से फिर हमारा क्या होगा, एसी क्या होगा, पास होगा। तो उस कंडीशन में ये जो हमारा होगा वो नॉर्मली क्या होगा, ये नॉर्मली ऑन कंडीशन होगा। जब ये नॉर्मली ऑन कंडीशन होता है तो फिर मेन सप्लाई मतलब क्रिटिकल लोड पे हमारा क्या होती है, पावर की क्या होती है, मतलब सप्लाई होने लगती है। तो इस तरह से एक बार ये नॉर्मली हमारा ऑन होता है, ये नॉर्मली ऑफ होता है, एक बार ये नॉर्मली ऑफ होता है, ये नॉर्मली हमारा क्या होता है, ऑन होता है। तो इस तरह से हमारे क्या होते हैं, मतलब इसकी power supply क्या होती है, मतलब इस लोड को क्या होता है, मिलता रहता है। तो ये हमारा क्या एक नॉर्मल सिचुएशन होता है। तो जब अब जैसे इन्वर्टर क्या करेगा, नॉर्मली इसको सप्लाई प्रोवाइड कराएगा, लेकिन जैसे ही क्या होगा, जैसे ही हमारी पावर पुनः आती है, पुनः ये अपने प्रोसेस पे क्या आता है, रिटर्न आ जाता है और फिर से हमारा सप्लाई इस, इसके थ्रू कनेक्टेड हो जाती है।